हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ntpc का जो revised result है वो आउट हो चुका है और ये जो मेरे सामने, ये जो आपके सामने कट ऑफ है मेरी स्क्रीन पर, ये आप देख सकते हैं रांची बोर्ड की है और इसकी रिवाइज्ड कट ऑफ जो है वो क्या गई है और रिवाइज्ड होने से पहले क्या अंतर था, कितने मार्क्स का अंतर आया है, इस वीडियो में हम सभी पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं, ये लेवल टू के लिए अब की बार इन्होंने क्या किया है, revised result जो निकाला है इन्होंने वो सेपरेट एक लेवल के लिए निकाल दिया है, यानी कि इसके अंदर कोई पोस्ट नहीं डाली। जैसे पिछली बार जो रिजल्ट आया था उसके अंदर सबकी पोस्ट वाइज इन्होंने जो है कट ऑफ डाली थी, इसके अंदर अब इन्होंने सेपरेटली एक लेवल टू के लिए ही कट ऑफ आपके सामने रख दी है। अब इसके अंदर हम देखते हैं कट ऑफ क्या गई है। आप देख पा रहे होंगे कि यूआर की जो कट ऑफ है वो 71.52 गई है और एससी की कट ऑफ जो है 59.25, एसटी की 53 और ओबीसी की 69 और ईडब्ल्यूएस की जो गई है वो 54 गई है। ये रिवाइज्ड होने के बाद आपकी जो है आंसर, ये जो revised result आया उसके बाद गई है। जैसे कि आप देख सकते हैं 30 मार्च ये आज ही की डेट है और ये पब्लिश किया गया है। अब हम बात करते हैं कि रिवाइज्ड होने से पहले जो प्रीवियस आई थी उसकी कट ऑफ क्या थी और उसमें कितना अंतर। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो पिछली बार जो कट ऑफ आई थी वो पोस्ट वाइज आई थी और इसके अंदर आप देख सकते हैं जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की अलग थी और ट्रेन क्लर्क की टाइप जो है अलग थी। तो इसके अंदर आप कट ऑफ देख सकते हैं, यूआर के लिए जो कट ऑफ थी वो 87 थी और एससी के लिए 57 थी और ट्रेन क्लर्क के लिए 81 और यूआर के लिए 91, एसटी के लिए 72, ओबीसी के लिए 89 और इधर टाइपिस्ट वाले में 69 और ओबीसी में 85 और ईडब्ल्यूएस के लिए 80 और ईडब्ल्यूएस के लिए 84। तो आप देख सकते हैं कि रिवाइज्ड, रिवाइज्ड जो आंसर की आई है, रिवाइज्ड जो आंसर की आपकी आई है उसके अंदर लगभग आप देख सकते हैं सोलह नंबर का, यानी कि दस नंबर प्लस का ही आपका जो है जा रहा है। जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं कि ये यू आर की यहाँ पर 87 है, यहाँ पर 87 है, ये ये रिवाइज्ड होने से पहले है और अब जब रिवाइज्ड हुई है तो वहाँ पर 71 है। तो आप देख सकते हैं सीधा सीधा जो है 16 मार्क्स का, 16 मार्क्स 16 मार्क्स का आपका जो है डिफरेंस आ रहा है रिवाइज्ड आंसर की या रिवाइज्ड रिजल्ट आने के बाद। तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा अंतर आ रहा है रिवाइज्ड होने के बाद और रिवाइज्ड होने से पहले। लेकिन आप इस बात को भी जान लीजिए कि इस समय जो रिजल्ट दिया गया था वो आप सबको ही पता है कि टेन टाइम्स रिजल्ट था, तो वो टेन टाइम्स कैंडिडेट को लेने के लिए सोलह नंबर कट ऑफ को डिक्रीज़ किया गया है। ये रांची बोर्ड की है, यानी कि ये रांची बोर्ड की है, और भी बोर्ड होंगे उनमें से भी इतना नंबर अगर नहीं कट ऑफ में डिक्रीज हुआ तो आप मानकर चल सकते हैं कि आठ नंबर तक डिक्रीज होने के, आठ से दस नंबर डिक्रीज होने के पूरे चांसेस हैं। लेकिन जो हाई कट ऑफ जोन है और उनके अंदर फॉर्म फिलिंग जिस जोन के अंदर ज़्यादा हुए हैं तो आप ये मान के चल सकते हैं कि पाँच नंबर तक उनके अंदर भी डिक्रीज होने के चांस हैं। शाम तक सभी बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है वो रिजल्ट अपलोड कर दिया जाएगा और आपका Score card भी आप देख सकते हैं कि किसका हुआ है अब और किसका जो है पोस्ट के थ्रू, जैसे कि आप पहले देख रहे थे कि लेवल दो में हुआ है या तीन में हुआ है, तो हो सकता है अब वो चार और पाँच और छः सारों में हो जाए, तो ये भी आपको देखने के लिए मिल सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करके, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।